नमस्कार, Bahu Express देख रहे हैं आप और मैं हूं आपके साथ अंजलि खजुरिया। तो चलिए बात कर लेते हैं आपकी राशिफल के ऊपर। तो जानने की कोशिश करेंगे कि आखिरकार आज आपका दिन जो वो कैसा रहेगा, स्वास्थ्य कैसा रहेगा और आज के दिन आपको लाभ कितना मिलेगा। तो आइए सबसे पहले शुरुआत करेंगे हम मेष राशि के साथ। अब मेष राशि के जितने भी लोग हैं, जातक हैं, वो जरा अपनी राशिफल के ऊपर ध्यान फरमा लीजिए। अगर हम बात करें मेष राशि के जातकों की, तो आज के दिन अगर आप लोग व्हीकल्स का सेल परचेज का कार्य करते हैं तथा उनको डेकोरेट करने का कार्य करते हैं तो आज के दिन आप लोगों के लिए काफ़ी ज़्यादा लाभदायक जो वो रहने वाला है और आज के दिन आप लोग जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको भरपूर लाभ जो वो मिल पाएगा। साथ ही साथ अगर आप लोग कामकाज के सिलसिले में कहीं टूर्नामेंट करने की सोच रहे हैं तो उसमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा भरपूर जो वो लाभ मिल सकता है। मैं बात कर रही हूँ मेष राशि के जातकों की, तो मेष राशि के जितने भी लोग हैं, जातक हैं, वो जरा अपनी राशिफल के ऊपर ध्यान फरमा लीजिए। आज के दिन अगर आप लोग किसी भी व्हीकल्स के साथ जुड़े हुए हैं, व्हीकल्स के प्रोडक्ट को सेल का कार्य करते हैं या फिर उन्हें डेकोरेट करने का कार्य करते हैं, तो उन लोगों के लिए आज का दिन काफ़ी ज़्यादा लाभदायक रहेगा। आर्थिक तौर पर आपकी दशा काफ़ी ज़्यादा अच्छी बताई जा रही है और आज के दिन आप लोग जो भी कार्य करेंगे उसमें आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा जो वो मिलने वाला है। बाकी अगर आप लोग कामकाज के क्षेत्र में टूर्नामेंट करने की सोच रहे हैं तो उसमें भी आपको काफ़ी ज़्यादा बेहतरीन जो वो लाभ मिलेगा। तो कुल मिलाकर सितारा मेष राशि के जातकों का आज के दिन का बहुत ही ज्यादा अच्छा रहेगा, आनंददायक रहेगा। चलिए आगे बात कर लेते हैं वृषभ राशि के ऊपर। अब वृषभ राशि के जितने भी लोग हैं, जातक हैं, वो जरा अपनी राशिफल के ऊपर ध्यान फरमा लीजिए। आज के दिन अगर आप लोग किसी भी सरकारी या फिर गैर सरकारी कामों के साथ जुड़े हुए हैं तो आज के दिन आपकी बागडोर ही आपको अच्छा नतीजा जो वो दे सकती है। अब आप लोग ऐसा मत सोचिएगा कि अगर आप लोग काम नहीं करेंगे, बागडोर नहीं करेंगे तो आपको अच्छा रिजल्ट मिल जाएगा, तो ऐसा नहीं होगा। वृषभ राशि के जितने भी लोग हैं, जातक हैं, आज के दिन अगर आपका कोई भी सरकारी या फिर गैर सरकारी काम आपका मैच्योर होगा तो सिर्फ और सिर्फ आपका आज के दिन अगर आप लोग बागडोर करते हैं तभी आपको अच्छे नतीजे जो वो देखने को मिल सकते हैं। बाकी आज के दिन बड़े लोग जो भी आपके कॉन्टेक्ट में आएंगे वो आपके प्रति बहुत ही ज़्यादा सॉफ्ट सपोर्टिव जो रुख बरतने की कोशिश वो करेंगे। तो फिलहाल कुल मिलाकर सितारा वृषभ राशि के जातकों का आज के दिन का अच्छा रहेगा। सरकारी कामों में भी आपको उपलब्धि होती हुई नजर आएगी और गैर सरकारी कामों में भी आपका काम बड़ी ही अच्छी तरीके से बन पाएगा। तो ये था वृषभ राशि के जातकों का आज का राशिफल। चलिए आगे बात कर लेते हैं मिथुन राशि के ऊपर। मिथुन राशि के जितने भी लोग हैं, जातक हैं, अब वो अपनी राशिफल के ऊपर ध्यान फरमा लीजिए। आज दिन का सितारा आप लोगों का बहुत ही ज्यादा मजबूत रहेगा, जो कि आपको हर एक फ्रंट पर हावी रखेगा, प्रभावी भी रखेगा, विजय की प्राप्ति आपको करवाएगा। आज के दिन कामकाज के सिलसिले में अगर आप लोग कहीं प्लानिंग बना रहे हैं तो उसमें भी आपको अच्छा नतीजा जो वो देखने को मिलेगा, अच्छा रिजल्ट जो वो बरामद हो पाएगा। मैं बात कर रही हूँ मिथुन राशि के जातकों की। आज के दिन का आपका सितारा बहुत ही ज्यादा मजबूत रहेगा, जो कि आपको हर एक फ्रंट पर हावी रखेगा, प्रभावी रखेगा, विजय की प्राप्ति आपको करवाएगा। साथ ही साथ आज के दिन कामकाज की प्लानिंग भी आपको कुछ आगे वाला नतीजा जो वो दे सकती है। तो कुल मिलाकर सितारा मिथुन राशि के जातकों का आज के दिन का अच्छा रहेगा। जो भी आप कार्य करेंगे उसमें आपका सितारा बहुत ही ज्यादा बेहतरीन रहेगा। साथ ही साथ आज के दिन आप लोग बहुत ही ज्यादा हावी, प्रभावी और विजय की आपको प्राप्ति होने वाली है। तो आज के दिन महादेव की कृपा मिथुन राशि के जातकों के ऊपर बनी रहेगी। चलिए आगे बात कर लेते हैं कर्क राशि के ऊपर। अब कर्क राशि के जितने भी लोग हैं, जातक हैं, वो जरा अपनी राशिफल के ऊपर ध्यान फरमा लीजिए। सितारा आपका सेहत के लिए थोड़ा सा ढीला रह सकता है। मैं बात कर रही हूँ कर्क राशि के जितने भी लोग हैं, आज के दिन का आपका सितारा थोड़ा सा आपके शारीरिक गठन को वीक रखता है, इसलिए आज के दिन खान पान के मामलों में आपको बहुत ही ज़्यादा एक्टिव जो है रहना चाहिए। और आज के दिन आप लोगों को सफ़र भी नहीं करना चाहिए। अगर आप कहीं पे भी सफ़र करने के लिए जा रहे हैं, अपने घर से बाहर निकलते हैं, तो थोड़ा सा संभल कर ही आपको जो वो चलना चाहिए। मैं बात कर रही हूँ कर्क राशि के जातकों को, एक बार फिर से रिपीट करूंगी, सितारा आपका सेहत के लिए थोड़ा सा ढीला रह सकता है, इसलिए खान पान के मामलों में भी आपको सतर्कता जो वो बरतनी चाहिए। और आज के दिन आप लोगों को बहुत ही ज़्यादा अपनी सेहत के प्रति जो वो अलर्ट रहना चाहिए। बाकी आज के दिन आप लोगों को कोई भी सफ़र अपना टाल देना चाहिए, तो आप लोगों के लिए अच्छा फायदेमंद जो वो हो सकता है। तो ये था कर्क राशि के जातकों का आज का राशिफल। आज का थोड़ा सा आपका सेहत के प्रति थोड़ा सा मामला गड़बड़ वाला हो सकता है, बाकी आपकी दशा आज की अच्छी रहेगी। बस आज के दिन आपको सेहत के प्रति बहुत ही ज़्यादा एक्टिव जो रहना पड़ेगा और अगर आप लोग कोई भी सफ़र करते हैं तो आपको ऐसे सफ़र जो वो टाल देने चाहिए। चलिए आगे बात कर लेते हैं सिंह राशि के ऊपर। अब सिंह राशि के जितने भी लोग हैं, जातक हैं, वो जरा अपनी राशिफल के ऊपर ध्यान फरमा लीजिए। आज के दिन सिंह राशि के जातकों की जो व्यापारिक दशा है वो भी अच्छी बताई जा रही है। कामकाज की दशा भी आपकी बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहेगी और आज के दिन फैमिली फ्रंट पे भी यानी कि पारिवारिक स्थिति भी आपकी बहुत अच्छी रहेगी। आज के दिन आपको काफ़ी ज़्यादा मान सम्मान की प्राप्ति हो सकती है। घर का माहौल भी आज के दिन आप लोगों का अच्छा बना रहेगा। मैं बात कर रही हूँ सिंह राशि के जातकों की। आज के दिन अगर आप लोग कोई भी खुद का व्यापार करते हैं तो उसके लिए आज का दिन आपका बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। कामकाज के सिलसिले में भी आपकी दशा बहुत अच्छी बताई जा रही है। जो भी आप लोग कारोबार करते हैं, कोई भी खुद का बिजनेस चलाते हैं या फिर किसी भी प्रकार का कोई भी काम आप लोग हाथ में लेते हैं तो आज के दिन आपको अच्छे नतीजे जो वो देखने को मिल सकते हैं। बाकी अगर आप लोगों ने मन ही मन कोई भी प्लानिंग बनाकर रखी हुई है तो वो भी आपकी मैच्योर हो पाएगी। और फैमिली फ्रंट पे भी आज के दिन परिवार के सदस्यों के बीच में तालमेल जो वो बना रहेगा। तो कुल मिलाकर सितारा सिंह राशि के जातकों का आज के दिन का अच्छा बताया जा रहा है। चलिए आगे बात कर लेते हैं कन्या राशि के ऊपर। अब कन्या राशि के जितने भी लोग हैं, जातक हैं, वो जरा अपनी राशिफल के ऊपर ध्यान फरमा लीजिए। शर्मा जी, राधे कृष्णा, कैसे हैं आप? अगर किसी को भी कोई डाउट होगा राशि से रिलेटेड तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य पूछ सकते हैं। तो चलिए हम बात कर रहे हैं कन्या राशि के जातकों की। तो कन्या राशि के जितने भी जातक हैं, लोग हैं, वो जरा अपनी राशिफल के ऊपर ध्यान फरमा लीजिए। आज के दिन आप लोगों को जो आपके जो शत्रु है, आपके एनिमीज हैं, वो आज के दिन शरारती काम जो वो कर सकते हैं, शरारती तत्व जो वो आपके उभर सकते हैं, जो कि आपको परेशान करने की कोशिश जो वो कर सकते हैं।
उनकी हरकतों के ऊपर आपको नज़र जो वो आज के दिन रखनी होगी, क्योंकि आज के दिन ऐसे लोग आपको परेशान करेंगे और आज के दिन ऐसे लोग आपके मार्ग में ज़्यादा पनपते हुए नजर आने वाले हैं। Thank you so much. Birthday हो गया वैसे। चलिए हम बात कर रहे हैं कन्या राशि के जातकों की। आज के दिन जितने भी आपके दुश्मन हैं, एनिमीज हैं, वो आज के दिन शरारतें जो वो कर सकते हैं, आपके मार्ग में आपदा जो वो पैदा करने की कोशिश जो वो कर सकते हैं। और साथ ही साथ आज के दिन आप लोगों को उनके कारनामों के ऊपर जो वो ज़्यादा नज़र रखनी चाहिए, क्योंकि आज के दिन ऐसे लोग आपके मार्ग में ऑब्स्टेकल जो वो खड़ा खड़े कर सकते हैं, साथ ही साथ आपके मार्ग में परेशानियां जो वो पैदा कर सकते हैं। बाकी आपका सितारा कन्या राशि के जातकों का अच्छा रहेगा और आज के दिन आपको थोड़ा सा एक्टिव जो रहना पड़ेगा। आपके जो शत्रु है वो आज के दिन आपके मार्ग में काफ़ी ज़्यादा परेशानी आप लोगों के लिए खड़ी कर सकते हैं, इसलिए आप लोग थोड़ा सा सावधान रहेगा। बाकी आपका दिन कन्या राशि के जातकों का अच्छा रहेगा। शर्मा जी, हाँ, कर्क राशि लास्ट में चर्चा करेंगे उसके ऊपर, सबसे पहले सारी राशि के ऊपर विस्तार में चर्चा कर लेंगे। चलिए बात कर लेते हैं तुला राशि के ऊपर। अब तुला राशि के जितने भी लोग हैं, जातक हैं, वो जरा अपनी राशिफल के ऊपर ध्यान फरमा लीजिए। तुला राशि के जितने भी जातक हैं, अगर आप लोग मैरिड हैं तो संतान आज के दिन आपका सहयोग करेगी, सपोर्ट करेगी, तालमेल आपके प्रति जो वो बनाकर रखेगी। और आज के दिन आपके जो संतान है वो आपकी ऑब्स्टेकल को, आपकी मुसीबत को सुलझाने में जो वो मददगार साबित हो सकती है। मैं बात कर रही हूँ तुला राशि के जातकों की। आज के दिन अगर आप लोग मैरिड हैं तो संतान आज के दिन आपको बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट जो वो करने वाली है, तालमेल आप लोगों का बना रहेगा अपनी संतान के साथ। लेकिन आज के दिन आपके मार्ग में कोई भी अगर प्रॉब्लम है तो आज के दिन आपकी जो संतान है वो उस समस्या को सुलझाने में काफ़ी ज़्यादा मददगार जो वो साबित हो सकती है। और जितने भी अनमैरिड लोग हैं उनके लिए भी आज के दिन का सितारा बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा तुला राशि के जातकों का। चलिए आगे बात कर लेते हैं वृश्चिक राशि के ऊपर। अब वृश्चिक राशि के जितने भी लोग हैं, जातक हैं, वो जरा अपनी राशिफल के ऊपर ध्यान फरमा लीजिए। अगर आप लोग किसी भी प्रॉपर्टी के क्षेत्र के साथ जुड़े हुए हैं तो आज के दिन आप लोग अगर कड़ी मेहनत करते हैं, लगन के साथ कोई भी कार्य करते हैं, तो आज के दिन आपकी जो मेहनत है वो रंग ला सकती है। मान यश की प्राप्ति भी आज के दिन आपको होना संभव है। शत्रु भी आज के दिन आपको कमजोर पड़ते हुए नजर आने वाले हैं। मैं बात कर रही हूँ वृश्चिक राशि के जातकों की। आज के दिन अगर आप लोग किसी भी प्रॉपर्टी के क्षेत्र के साथ जुड़े हुए हैं तो आज के दिन अगर आप लोग ऐसे कार्यों में भागदौड़ करते हैं तो आज के दिन आपको काफ़ी ज़्यादा फायदा जो वो मिल सकता है और मान यश की प्राप्ति भी आज के दिन आपको हो सकती है। शत्रु भी आज के दिन आपको वीक पड़ते हुए नजर आने वाले हैं। तो ये था वृश्चिक राशि के जातकों का आज का राशिफल।
सतपाल जी जय माता दी, कैसे हैं आप? चलिए आगे बात कर लेते हैं धनु राशि के ऊपर। धनु राशि के जितने भी लोग हैं, जातक हैं, वो जरा अपनी राशिफल के ऊपर ध्यान फरमा लीजिए। आपके जो सज्जन मित्र सहयोगी हैं वो आज के दिन उनका जो नेचर है आपके प्रति बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा, बहुत ही ज़्यादा आपको सपोर्ट करेंगे। जितने भी आपके सहयोगी हैं, आपके कामकाज के साथ जितने भी आपके पार्टनर जुड़े हुए हैं, आज के दिन उनका जो नेचर है आपके प्रति बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा, बिंदास नेचर रहेगा, जिसके चलते अगर आपके मार्ग में कोई भी समस्या पैदा हो जाती है तो आपके जितने भी पार्टनर हैं वो आज के दिन आपको अपने साथ जो वो खड़े होते हुए पाए जाएंगे। तो कुल मिलाकर सितारा धनु राशि के जातकों का अच्छा रहेगा। मित्र सज्जन आपके जितने भी सहयोगी पार्टनर हैं, फ्रेंड्स हैं, वो आपको बहुत ही ज़्यादा सपोर्ट करेंगे तथा आज के दिन आपकी समस्या को सुलझाने में काफ़ी ज़्यादा मददगार जो वो साबित हो सकते हैं। तो कुल मिलाकर सितारा धनुराशि के जातकों का आज के दिन का बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। चलिए आगे बात कर लेते हैं मकर राशि के ऊपर। मकर राशि के जितने भी लोग हैं, जातक हैं, वो जरा अपनी राशिफल के ऊपर ध्यान फरमा लीजिए। आज के दिन अगर आप लोग किसी भी लोहा, लोहा मशीनरी, लोहे के कलपुर्जे के साथ कार्य करते हैं, हार्डवेयर की खुद की अगर दुकान है आप लोगों की, तो आज के दिन का आपका कारोबार बहुत ही ज़्यादा अच्छा रहेगा। अर्थदशा आपकी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल जो है वो रहेगी। साथ ही साथ आज के दिन अगर आप लोग कारोबार के क्षेत्रों में टूर्नामेंट लगाने की सोच रहे हैं तो वो भी आपका अच्छा रहेगा। मैं बात कर रही हूँ मकर राशि के जातकों की। आज के दिन अगर आप लोग लोहा, लोहा मशीनरी का बिजनेस करते हैं या फिर हार्डवेयर की आपकी दुकान है तो आप लोगों के लिए आज का दिन काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल जो वो रहेगा तथा आज के दिन कारोबार के क्षेत्र में टूर्नामेंट भी आपको अच्छा नतीजा दे सकती है। तो कुल मिलाकर ओवरऑल सितारा मकर राशि के जातकों का अच्छा रहेगा। बाकी महादेव की कृपा आपके ऊपर बनी रहेगी। चलिए आगे बात कर लेते हैं कुंभ राशि के ऊपर। अब कुंभ राशि के जितने भी लोग हैं, जातक हैं, वो जरा अपनी राशिफल के ऊपर ध्यान, ध्यान फरमा लीजिए। आज के दिन आपकी अर्थदशा, आपकी कारोबारिक दशा बहुत ही ज़्यादा अच्छी रहेगी। सफलता भी आज के दिन आपकी साथ देगी। मान यश की प्राप्ति आज के दिन आपको होना संभव है, लेकिन आज के दिन थोड़ा सा आपके स्वभाव में थोड़ा सा करो जो वो पनप सकता है। अपने क्रोध के ऊपर निरंतर बनाकर रखने की कोशिश जो वो कीजिएगा। बाकी आपके दिन आज का अच्छा रहेगा। कुंभ राशि का एक बार फिर से रिपीट कर लेते हैं सितारा। आज के दिन का सितारा आपका अर्थदशा के लिए बहुत ही ज्यादा अच्छा रहेगा। कारोबारिक दशा भी आपकी बहुत ही ज्यादा अच्छी रहेगी। ठीक है, बाकी आपको आज के दिन मान यश की प्राप्ति भी हो सकती है, लेकिन स्वभाव में थोड़ा सा करो जो वो पनप सकता है। तो ये था कुंभ राशि के जातकों का आज का राशिफल। चलिए आगे बात कर लेते हैं मीन राशि के ऊपर। मीन राशि सबसे अंत वाला राशिफल हमारा रहेगा, इसलिए मीन राशि के जितने भी लोग हैं, जातक है, वो जरा अपनी राशिफल के ऊपर ध्यान फरमा लीजिए। आपका जो सितारा है आज के दिन का मीन राशि के जातकों का, वो थोड़ा सा नुकसानदेही हो सकता है, इसलिए आज के दिन आप लोगों को उदारी के चक्कर में बिल्कुल भी नहीं पड़ना, पड़ना है और ना ही आज के दिन आप लोगों ने कोई भी कार्य बेध्यानी से करना है। सफर भी अगर आप लोग टाल सकते हैं तो टाल देना चाहिए आप लोगों को। एक बार फिर से रिपीट करूंगी, मीन राशि, मीन राशि सबसे अंत वाला राशिफल हमारा रहेगा।
आज के दिन थोड़ा सा आपका जो सितारा है वो नुकसानदही हो सकता है, इसलिए आज के दिन आप लोगों ने उधारी के चक्कर में तो बिल्कुल भी ना पड़ना है, ना किसी के लेन देन के कार्यों में आप लोगों ने उलझना है। बाकी आप लोगों ने जो भी आप लोग कार्य करते हैं उसमें आपने कोई भी कार्य बेध्यानी से नहीं करना है और आज के दिन आप लोगों को सफर भी टाल देना सही रहेगा। तो ये था मीन राशि के जातकों का आज का राशिफल। चलिए आगे बात कर लेते हैं। आ, शर्मा जी का डाउट था कि उन्होंने कर्क राशि नहीं सुनी। चलिए कर्क राशि के जितने भी लोग हैं, जातक है, वो जरा अपनी राशिफल के ऊपर ध्यान फरमा लीजिए। आपका सितारा थोड़ा सा सेहत के लिए ढीला रह सकता है। खान पान के मामलों में आप लोगों को थोड़ी सी लापरवाही नहीं बरतनी है। बाकी आज के दिन जो भी आप लोग कार्य करते हैं उसमें आपको एक्टिव रहकर ही काम जो, काम जो वो करना चाहिए। सफर भी आप लोगों के लिए इतना अच्छा रिजल्ट नहीं दे सकता है। एक बार फिर से रिपीट करूंगी, कर्क राशि के जितने भी लोग हैं, जातक है, आज के दिन का आपका सितारा थोड़ा सा ढीला रह सकता है। खान पान के मामलों में आपको थोड़ा सा सचेत रहना चाहिए। बाकी आज के दिन आप लोग जो भी कार्य करते हैं उसमें आपको एक्टिवनेस होकर ही कोई भी कार्य जो वो बरतना चाहिए। सफर भी आज के दिन अगर आप लोग करते हैं तो थोड़ा सा ध्यान रख के ही करिएगा। तो ये था कर्क राशि के जातकों का आज का राशिफल। बाकी आपकी दशा बहुत अच्छी रहेगी, कंफर्टेबल रहेगी, लेकिन सेहत के मामले में थोड़ा सा सचेत रहेगा। बाकी आपका दिन आज का अच्छा रहेगा। तो ये था आज का सबका राशिफल, वो मैंने आपके समक्ष विस्तार में रख दिया है। अगर आपको कोई भी डाउट होगा तो आप लोग कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हैं और हम आपको रिप्लाई अवश्य करेंगे। अगर आपको कोई भी कंफ्यूजन है राशि से रिलेटेड, राशिफल आपको नहीं पता चल पा रहा है या फिर अन्य कोई भी किसी भी प्रकार का कोई डाउट है तो आप हमें कमेंट बॉक्स में अवश्य जो वो पूछिए। फिलहाल इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करने की कोशिश जो वो कीजिएगा ताकि जितने भी लोग हैं वो भी अपना राशिफल सुबह का समय का जो वो देख पाए। फिलहाल आज के लिए बस इतना ही। वीडियो को शेयर करें और आप दर्शक अपनी राय कमेंट बॉक्स में अवश्य रखिएगा। धन्यवाद।